समर सेस है नहीं पाप का भागी केबल ब्यागर जो तटस्त है समय लिखेगा उनके भी अपराद जी हाँ दोस्तों मैं आरडी भारती और आप देख रहे हैं बिहारी सुल्तान हिमाचल परदेश का चुनाव खत्म हुआ रिजल्ट आपके सामने है परन्तु कोन बनेगा मुख मंत्री ये कॉंग्रेस तै नहीं कर पा रही है MCD दिल्ली का चुनाव हो गया रिजल्ट आपके सामने है आम आदमी पार्टी चुनाव जीत गई भाजपा चुनाव हार गई लेकिन मेर कोन बनेगा ये कह नहीं सकते ऐसे भाजपा के परदेश अध्यक्ष आदेश गुपताजी ने इसारा कर दिया कि भाजपा का ही मेर बनेगा हारने के बाद भी तो क्या होर्स ट्रेडिंग होगी और कुधनी उपचुनाव जो बिहार का एक विधान सभा है कुधनी जहां उपचुनाव हुआ और नितीश कुमार जी ने मनोज कुषवाहा को टीकट दिया वो भाजपा से हार गे महागठ बंधन बहुत बला गठ बंधन है लोगों का आकरसम का केंद्र है परन्तु इनके उमिद्वार चुनाव हार गे और आरजेडी के एक पुर्व विधायक ने हंगामा कर दिया अनिलसानी कि नितीश कुमार जी को नेतिक्ता के आधार पर अपनी कुर्सी छोड़ देनी चाहिए क्या नितीश कुमार जी मुख मंत्री बने रहेंगे इन तमाब प्रस्णों का हल हम सब आपस में बैठ कर ढूनते हैं उप चुनाव और बाकी चुनावों के बाद आम जन्ता की क्या राय है लोगों को क्या कहना है लोगों ने क्या कहा और आगे क्या होने वाला है सामने 2023 का चुनाव भी है कई राज्यों में एक और प्रस्ण उभर कर सामने आया है बस्पा अगर चुनाव हारती है चुनाव में अच्छा स्कोर नहीं करती है तो इसका जिम्मेदार कौन बहन माया बती जी कार्ज करता, कॉडिनेटर, बरे नेता, छोटे नेता आपके उपर छोड़ता हूँ आप अपने कॉमेंट्स में हमें जरूर बताएं, आम जनता की राय जानना चाहता हूँ कि बस्पा दिनो दिन हर चुनाव में हार जाती है, कोई अच्छा स्कोर नहीं कर पाती है ऐसे ट्वीटर पे कुछ लोगों ने प्रस्ण किया, सामने मध परदेश का चुनाव है दो हजार तैस में तो कितने सीट बस्पा निकालेगी, आप भी बता सकते हैं, अपने कॉमेंट के जरूए क्या मध परदेश में जो अगला चुनाव होगा और राजस्थान में, क्या बस्पा उस चुनाव में अच्छे बिधायकों की सीट, अच्छे बिधायकों के नम्मर से ला पाएगी पिछली बार चुनाओ में राजस्थान में छे बिधायक भाग के कॉंग्रेस में चले गए थे बसपा के ही और मध्परदेश में भी दो बिधायक थे उनका भी वही हस्र हुआ कहने का तात परजिया है जनता मालिक है आप मालिक है आप बोड देते हैं सरकार बनाते हैं आप ही तै करते हैं किसको सत्था में आनी चाहिए कोन सत्था से बाहर रहेगा और बसपा को पिछले कई बरसों से और यह कह सकते हैं कई टर्म से जो है बसपा को कोई स्कोर महीं मिल रहा है तो इसका जिम्मेदार कौन है बहन माया बती जी की एस्टर जी चुनावी प्लान अब तो 37 चंद मिस्रा जी भी नहीं थे MCD के चुनाव में बाकी जगा भी वो नहीं है फिर भी बसपा को नम्मर्स नहीं मिल रहे हैं उनके जो एंडियेट चुनाव जीतने ही पा रहे हैं आनिल सहनी जो अती पिछराबर्ग से पुर्व विधाय करा चुके हैं आरजेडी के हैं उन्होंने बयान दे दिया नितिश कुमार जी को गद्धी छोड़ देनी चाहिए यानि सीट छोड़ देनी चाहिए और तेजश्वी यादव जी को मुख मंत्री बना देना चाहिए बिहार का भाजपा भी आक्रामक है भाजपा के जो नेतापर्ति पक्ष हैं विजय कुमार सिनहा वह यह कह रहे हैं कि कुधनी में जो उप चुनाव हुआ अथवा गोपाल गंज हम चुनाव जीते हैं इन चुनावों में जो रिजल्ट आया है वह रिजल्ट ही 2024 और 2025 में हो यादव को हरा दिया उनके कैंडिडेट को लेकिन कुधनी में तो यह दो बैक्ति नहीं थे ना बहन मायावती जी थी या उनका कैंडिडेट और ना OBC जी उहां नितीश कुमार जी का कैंडिडेट मनोज कुषवाहा क्यों चुनावार गे हैं और वहां RJD का सीट था और नि लिहाज बस भावनात्मक रूप से कि हम इनके साथ जुरे हुए इनकी बात कैसे काट रहे हैं इन्होंने उनको कह दिया ठीक है आप अपना कैंडिडेट खरा कर लीजिए उन्होंने मनोज कुषवाहा को कैंडिडेट बनाया और चुनावार गे तो क्या नितीश कुमार जी अती पिछरा का सीट था तो अती पिछरा को क्यों नहीं दिया उन्होंने कुषवाहा को ही क्यों दिया वो अपने कुनबे में ही क्यों सिम्टे हुए रहते हैं इस तरह के आरोप लग रहे हैं और दिल्ली की जनता तो ये भी कह रही है कि या चुनाव था या फिक्स मैच त तुम मुझे गुजरात दोर मैं तुम्हें दिल्ली देता हूँ। ये भी आरोप लग रहे हैं। MCD का चुनाव केजरिवाल जीते, कम अंतर से जीते हैं। ऐसा नहीं है कि भारी बहुमत मिला हो। लेकिन दिल्ली की जनता ने ये प्रस्ण कर दिया कि MCD जो है भाजपा ने इनको गिफ्ट के तौर पे दिया है ताकि गुजरात ये हार जाए। इतने मत प्रतिसत इनको प्राप्त हुआ आम आदमी पाटी को कि ये राश्टीए पाटी अब बन गए है। और रही बात ये केजरिवाल भले ही गदगद हो आम आदमी पार्टी के कार्ज करता है भले ही गदगद हो लेकिन आम जनता ने ये सवाल कर दिया है और उधर आदेश गुपता जो प्रदेश अध्यक्ष है भाजपा के दिली प्रदेश के उन्होंने प्रस्णों के जवाब म भी पारसद जीते हैं वो अपनी अंतरात्मा की आवाज देखेंगे और हमारे खरे की candidate यानि जो मेर का हमारा candidate होगा उसको वोट करेंगे तो मेर तो हमारा ही होगा यानि अंतरात्मा की आवाज से लोग कह रहे हैं कि MCD के मेर पद का जब चुना होगा तो उस वक्त हाई लेवल की होर्स ट्रेडिंग होगी बहुत बड़ा भरस्टा चार होगा क्या आप इन बातों से सहमत हैं कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि केजरिवाल हो या मोदी जी दोनों तो एक ही थाली के चत्य बट्टे हैं दोनों जो है RSS के तरफ से गाइड़ेड हैं कुछ लोगों का ये आरोप है अब आप कह सकते हैं सत्त क्या है लेकिन सबसे बड़ा प्रास्ट जो उभर कर आ रहा है कि हिमाचल में कॉंग्रेस की जीत हुई तो मुख मंत्री अभी तक फैसला क्यों नहीं हो पा रहा है कि मुख मंत्री कौन बनेगा और आपको एक बात बता दें उधर केजरिवाल साहब ने कह दिया कि 5 साल में MCD में 5 मेर दूंगा एक साल में देखूंगा कि किस तरह का डेवलप्मेंट है अच्छा पाले बचला जाता है राहुल गांधी जी के दरबार में पहुंच जाता है कि अब आप ही बता दो कि मुख मंत्री कोन बनेगा आम जनता ने चुना आजकर एक फैसन सा हो गया है भाजपा तो पहले से सुरू कर रखी है कि मुख मंत्री का जो चेहरा सामने नहीं करेंगे मो दरवार चुनेगी कि मुख मंत्री कौन बनेगा और अभी तक फैसला दरवार से नहीं आया है इन्हें आप लोकतंत्र का दरवार कह दे राज दरवार कह दे परिवार की पाठी कह दे जो भी कहना है आप कह सकते हैं लेकिन एक प्रस्ण और उभर कर आया है बहुजन समाज के नेता और बड़े बड़े जो राजनिती में इंट्रेस्ट रखते हैं बसपा के चुनाव हारने से तक खुस क्यों होते हैं चुनाव से पहले वो बिरोध करते हैं कि बसपा आगे ना जाए और जब बसपा चुनाव हार जाती है तो नसीहत देने के लिए आ जाते हैं ऐसा क क्यों अपने समाज के साथ धोखा धरी क्यों यह बहुत बड़ा प्रस्ण है बहुजन समाज के लिए हमारे दर्सकों के लिए भी आप इस प्रस्ण का भी हल कीजिए बताईए अपने कोमेंट्स के द्वारा कि बसपा कब आएगी सक्ता में और किस परकार आ सकती है मैं अपने तमाम दर्सकों से यह कहना चाहता हूँ कि हर रोज और हर मुद्दे पर आपके मुद्दे पर जिससे आपका लगाव है उन मुद्दों को लेकर हम रोज आएंगे रोज आपके सामने न्यूज होगी आपकी टॉपिक होगी आप बने रहे हैं बिहारी सुल्तान चै नवाइ